बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है sources of water hardness. तो वाटर hardness क्या होता है? ये हमारे पास एक मेजरमेंट होता है डाइवेलेंट मेटल आयंस, स्पेशली जो कैल्शियम होता है और मैग्नीशियम होता है वाटर में, इनकी मेजरमेंट को हम वाटर hardness कहते हैं। ठीक है, कि वाटर में कितनी परसेंट कैल्शियम आयन है और कितनी परसेंट मैग्नीशियम आयन है, और इनकी मौजूदगी वाटर में क्या काज करता है, वाटर hardness काज करता है। तो हम इस तो हम इसलिए ये भी कह सकते हैं कि कैल्शियम और मैग्नीशियम जो है ये दो बड़े सोर्सेस है वाटर hardness के। ठीक है, अब हम बात करते हैं कैल्शियम के। तो कैल्शियम का जो मेन सोर्सेज होते हैं वो जिप्सम और कैल्साइट होते हैं। तो ठीक है, जिप्सम और कैल्साइट से वाटर में ये कैल्शियम दाखिल होता है। किस तरह दाखिल होता है? जब वाटर जिप्सम या कैल्साइट के सरफेस पर चक्कर लगाते हैं तो इस वजह से वाटर में कैल्शियम दाखिल होता है और क्या काज करता है? वाटर hardness काज करता है। ठीक है, जिस तरह के हमें पता होता है कि बारिश के पानी में सी ओ टू मौजूद होता है, तो इसलिए ये कैल्शियम कार्बोनेट के साथ रिएक्शंस करता है और हमारे पास ये बाइकार्बोनेट्स वाटर में पैदा करते हैं। किस वजह से? क्योंकि बारिश के पानी में कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होता है। तो ये जब रिएक्शंस करता है कैल्शियम कार्बोनेट से तो हमारे पास कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स आ जाते हैं। ठीक है, और ये कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स डिसोसिएट होता है किसको? सी ए प्लस प्लस आयंस को। जिस तरह मैं लिखता हूँ, ठीक है, ये इस तरह वापस टूटता है, ठीक है, डिसोसिएट होता है और हमारे पास two H C O three two H C O three minus भी आता है। ठीक है, और हमारे पास ये कैल्शियम का बाइकार्बोनेट्स जो डिसोसिएट होते हैं तो हमारे पास कैल्शियम आयंस आ जाता है। ठीक है, वाटर में। तो क्या क्या काज करता है? ये रीज़न होता है hardness का। ठीक है, और अब आते हैं हम मैग्नीशियम के सोर्स में। तो मेजर सोर्स जो है मैग्नीशियम का, जिस जिससे वाटर में ये मैग्नीशियम आयन दाखिल होता है, वो है डोलोमाइट। ठीक है, और ये मैग्नीशियम किस तरह दाखिल होता है? जब मैग्नीशियम कार्बोनेट के साथ वाटर कार्बन डाइऑक्साइड की मौजूदगी में रिएक्शंस करता है तो ये हमारे पास मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट्स इससे आता है। ठीक है, और ये जब फर्दर डिसोसिएट होता है, ठीक है, तो हमारे पास रिजल्ट में M G plus plus ion आता है। ठीक है, और two H C O three आता है हमारे पास। ठीक है, तो मैग्नीशियम का जो सोर्स है वो डोलोमाइट है। ठीक है, और कैल्शियम का कैल्साइट और जिप्सम है। ठीक है, और ये जो hardness पैदा करता है कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस, ठीक है, ये हमारे पास टेम्पररी hardness कहते हैं, टेम्परेरी वाटर hardness जो मैग्नीशियम और कैल्शियम कैटायंस के की वजह से आते हैं, ठीक है। मैग्नीशियम और कैल्शियम बाइकार्बोनेट्स बनाते हैं, ठीक है, ये बाइकार्बोनेट्स बनाते हैं हमारे पास, और ये फर्दर डिसोसिएशन जिसका होता है हमारे पास रिजल्ट में कैल्शियम और मैग्नीशियम डाइवेलेंट कैटायंस आते हैं वाटर में, जो वाटर hardness काज करता है, ठीक है। और जब हम दूसरी तरफ देखेंगे तो जब कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड्स और सल्फाइड्स वाटर में मौजूद होते हैं, ठीक है, तो ये हमारे पास एक और किस्म वाटर की एक और किस्म की hardness पैदा करता है जिस जिसको हम परमानेंट वाटर hardness कहते हैं, ठीक है। तो ये मैग्नीशियम और कैल्शियम के क्लोराइड्स और सल्फाइड्स की वजह से परमानेंट वाटर hardness आता है। तो ये भी बड़े बड़े वाटर परमानेंट वाटर hardness की सोर्सेज है, ठीक है। और ये फर्दर डिसोसिएट हो के हमारे पास वाटर में मैग्नीशियम आयंस और कैल्शियम आयन प्रोड्यूस करते हैं, जिससे वाटर hardness लगते हैं, ठीक है। इसके साथ आप आप और भी रिएक्शंस देख सकते हैं, ठीक है, गूगल में मिलेगा, लेकिन ये एक समरी था कि हमारे पास कि, किस तरह ये सोर्सेस होते हैं, ठीक है, और इससे वाटर hardness किस तरह लगते हैं।